Jai Hind, नमस्कार, welcome to सैनिक समाचार। एक अप्रैल 2024 को भारत सरकार के वित्त मंत्रालय ने एक ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया है और ये ऑफिस मेमोरेंडम जुड़ा हुआ है किसी सरकारी कर्मचारी, केंद्र सरकार के कर्मचारी को जो Overpayment हो जाता है उसकी रिकवरी नहीं करने के लिए, यानी जो भी excess payment हो जाता है सैलरी के साथ में या कोई एरियर के तौर पे, तो उस पेमेंट का रिकवरी नहीं किया जाएगा। इसके लिए कुछ शर्तें यहाँ पर वित्त मंत्रालय की ओर से सभी अकाउंटिंग डिपार्टमेंट को जारी कर दी गई है। वित्त मंत्रालय के इस ऑफिस मेमोरेंडम में कुछ एक क्लोज दिए हुए हैं, उन क्लोज के मुताबिक यदि रिकवरी बनती है तो Overpayment डिटेक्ट होने के एक महीने के अंदर अंदर रिकवरी का मेमो जारी किया जाएगा, नहीं तो दो लाख रुपए तक की कोई रिकवरी बनती है तो वो रिकवरी नहीं की जाएगी। साथ ही साथ यदि कोर्ट का कोई ऑर्डर आता है कि रिकवरी नहीं करनी है तो वो रिकवरी भी नहीं की जाएगी। आइए इस ऑफिस मेमोरेंडम को हम समझते हैं। इसका सब्जेक्ट है waiver of recovery of excess payment made to government employees, general instructions for ministries और department regarding. Delegation of financial power rules 2024 के रूल नंबर 15 के अनुसार कोई भी Overpayment जो होता है उसकी रिकवरी का प्रावधान है और इसी रूल का हवाला देते हुए अब इसमें कुछ बदलाव किए गए हैं। इसमें लिखा है कि as per rule 15 of D F P R 2024 a department of government of India may waive recovery of over payment up to rupees two lakh in the case of each individual with the concurrence of financial advisor of the department. The following guidelines may be adhered to while processing such cases. इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के कई ऐसे जजमेंट है जिसमें कई सालों के बाद में जो पे अकाउंट ऑफिस है उनके द्वारा रिकवरी निकाली जाती है, तो सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि यदि आपको रिकवरी करनी है तो आप एक महीने के अंदर अंदर इस प्रकार की रिकवरी के लिए लेटर जारी करें। कोई आदमी ज़्यादा साल हो जाते हैं किसी को रिटायर हुए या फिर Overpayment होने के बाद कई साल हो जाते हैं, पाँच छः साल बाद, तब आप रिकवरी का मेमो नहीं निकाल सकते, वो अमाउंट आपको वेव ऑफ करना होगा। और अब रूल 15 ऑफ डी एफ पी आर के अनुसार यहाँ पे एक सीलिंग फिक्स कर दी गई है कि दो लाख रुपए तक का यदि कोई Overpayment है तो उसकी रिकवरी नहीं की जाएगी। साथ ही साथ कुछ एक कंडीशंस यहाँ पे लगा दी गई है कि ऐसी यदि कोई कंडीशंस है तो उनको असर्टेन किया जाएगा, चेक किया जाएगा, किसी विभाग के कर्मचारी की कोई गलती तो नहीं है या किसी रूल में कमी के कारण ये Overpayment हुआ है, तो इन प्रकार के रूल्स को भी सुधारा जाएगा। कोई ऐसी रिकवरी बनती भी है तो such order for recovery of over payment should be issued within one month from the date of detection of over payment.
यानी जिस दिन पता चलता है कि Overpayment हो चुका है तो उस तारीख से एक महीने के अंदर अंदर जो Overpayment हुआ है उसके लिए रिकवरी मेमो जारी करना होगा। और इससे यदि ज़्यादा समय हो जाता है तो इस सिचुएशन में दो लाख रुपए तक जो रिकवरी है उसको माफ़ करना होगा। और दो लाख रुपए से यदि ज़्यादा रिकवरी बनती है तो फाइनेंस डिपार्टमेंट को केस भेजना होगा उसकी अनुमति लेने के लिए, सैंक्शन लेने के लिए। तो इस प्रकार under secretary to the government of India finance department की ओर से एक अप्रैल 24 को एक बार फिर waiver of recovery of excess payment को लेकर ऑफिस मेमोरेंडम जारी हुआ है और अब आपको दो लाख रुपए तक की जो रिकवरी है उसकी माफ़ी के लिए इस लेटर के ज़रिए कहा गया है। और एक अप्रैल 2024 से ही एक और नियम में बदलाव हुआ है। ये बदलाव ECHS से जुड़ा हुआ है। देखिए, एक अप्रैल 24 से ECHS से जो भी एक्स सर्विसमैन सिविल हॉस्पिटल में रेफर होगा तो ट्रीटमेंट के लिए वहाँ पेशेंट का आधार बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन वेरिफिकेशन जरूरी हो गया, जो आधार में दर्ज मोबाइल नंबर पर ओटीपी के द्वारा होगा। आप सभी से निवेदन है कि अपने आधार में दर्ज मोबाइल नंबर को चेक करें और मोबाइल नंबर काम नहीं कर रहा है तो तुरंत पोस्ट ऑफिस में जाकर मोबाइल नंबर अपडेट करवा लें, ताकि किसी भी इमरजेंसी आने पर ट्रीटमेंट में कोई बाधा ना आए। इसके लिए आपका धन्यवाद। ये मैसेज सभी के लिए है, जो ग्रुप में नहीं है उनको भी अपने लेवल पर मैसेज को बताएं। ये कहीं ना कहीं किसी ECHS Polyclinic से निकला हुआ मैसेज है और इसके ऊपर लेटर पहले से जारी हो चुका है। आर्मी हेडक्वार्टर ने 12 मार्च 2024 को ही सभी कमांड हेडक्वार्टर को, नेवल हेडक्वार्टर को, एयरफोर्स हेडक्वार्टर को ये लेटर जारी किया है और इस लेटर के अनुसार Aadhaar authentication services at ECHS, इसमें कंप्लीट यहाँ पे जानकारी दी गई है कि ये आधार ऑथेंटिकेशन किस प्रकार होगा और यदि किसी का आधार ऑथेंटिकेशन नहीं होता है तो उसके लिए क्या करना है और किस किस फेज में क्या-क्या कार्रवाइयाँ होगी, वो भी यहाँ पे पूरी जानकारी दी हुई है। तो इसमें ऐसी कोई फिक्स डेट नहीं दी गई थी और सभी इम्पैनल हॉस्पिटल को बताया गया कि आप ये सुविधा एक अप्रैल 2024 से शुरू कर दें, ताकि जिनका भी मोबाइल नंबर कहीं लिंक नहीं पाया जाता है तो पूर्व सैनिकों और उनके डिपेंडेंट को ये पता चल सके कि मुझे अपने आधार के साथ मोबाइल नंबर को अपडेट करवाना है। तो सबसे ज़रूरी इसमें यही है कि आधार में एक मोबाइल नंबर जो चालू हालात में हो वो लिंक होना चाहिए। उस पर ओटीपी जब आएगा तो इम्पैनल हॉस्पिटल जब ओटीपी को एंटर करेगा तभी फर्दर ट्रीटमेंट शुरू होगा। हालांकि आपको इलाज के लिए मना नहीं किया जाएगा। लेटर में जो गाइडलाइन दी गई है उन गाइडलाइन को आप पढ़ सकते हो, फॉलो कर सकते हो और अपने आधार में मोबाइल नंबर को अपडेट करवा सकते हो। अब अगली जानकारी जुड़ी हुई है साथियों, डिफेंस सिविलियंस से SPARSH ने अपना सर्कुलर नंबर आठ डिफेंस सिविलियंस के लिए अक्टूबर 2021 में जारी किया था और इस सर्कुलर के अनुसार जो SPARSH के डिफेंस सिविलियंस के नोडल ऑफिसर्स हैं उन सब की जानकारी इसके ज़रिए दी गई थी। तो इन नोडल ऑफिसर्स का काम क्या है? Accepting any changes in user detail और organogram for configuration, any application issue और technical issue being faced by users, receiving any training requirement और resolution of doubts etc, any problem faced by user in login to SPARSH. यानी डिफेंस सिविलियंस जितने भी है उनको SPARSH से किसी भी प्रकार की समस्याएं आती है तो आगे मैं अभी पूरे कॉन्टैक्ट डिटेल बताऊंगा, नोडल ऑफिसर्स के नाम बताऊंगा, उनसे संपर्क कर सकते हैं और अपनी SPARSH से जुड़ी हुई समस्या को दूर करवा सकते हैं। देखिए, organisation wise details of team members for defence civilian SPARSH. इसमें coast guard, J S and C A O, D G A Q A, D G Q A और इंजीनियर इन चीफ कोड, उसी के साथ D A D, D G D, D R D O, A P S, JAG, double A D और ए टी वी पी। इनके सामने आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो अकाउंट ऑफिसर्स हैं उनके नाम लिखे हुए हैं, साथ ही साथ उनके मोबाइल नंबर लिखे हुए हैं और ईमेल एड्रेस भी लिखे हुए हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और अपने ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार अपने जो नोडल ऑफिसर्स हैं उनके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी नोट कर लें। इसमें स्टाफ ड्यूटीज़ और डीजी रिक्रूटिंग के नोडल ऑफिसर्स भी है और एयर हेडक्वार्टर्स के भी है, साथ ही साथ M T seven, D G E M E, ordnance services, engineer in chief one alpha, G S movement D और naval headquarters, Q M G S T, D G infantry six, N C C, provost marshal और D G M S. Finally B R O, O F B, R T ten, pioneer, D G M I twenty, mech forces, I H Q of M O D, D S C, D G A F M S, R V S, G S T A और डी जी सिग्नल, इनके नोडल ऑफिसर के नाम भी यहाँ पे लिखे हुए हैं। तो एक बार फिर मैं इसको आपको कम्प्लीटली स्क्रीन पे दिखाता हूँ, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें और अपने जो नोडल अधिकारी से कभी संपर्क करने की आवश्यकता हो तो आप उनको मोबाइल नंबर और ईमेल के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। और फाइनली बात करेंगे ECHS से जुड़ी हुई एक और जानकारी के ऊपर, और ये जानकारी जुड़ी हुई है ECHS के एनुअल वैलिडेशन से। आप सबको पता है, आप करवाते भी हैं, साल में एक बार अपने सभी डिपेंडेंट्स का वाइफ को छोड़ के और 18 साल से जो नीचे उम्र के बच्चे हैं उनको छोड़ के ECHS card का एनुअल वैलिडेशन करवाना होता है। तो कई ऐसे ECHS के लाभार्थी हैं जिनका ECHS card block हो चुका है, तो उसके लिए एक बार 90 दिनों के लिए वन टाइम एलिजिबिलिटी एक्सटेंशन के लिए OIC को अधिकार है, आप वहां पे जाए, अपने कार्ड को चालू करवाएं और उसके बाद 90 दिनों के अंदर अंदर आपको अपने ECHS card का एनुअल वैलिडेशन करवा लेना है ताकि एक साल की वैलिडिटी मिल जाए।
OIC द्वारा 90 दिनों के लिए एक बार वैलिडिटी विस्तार उन लाभार्थियों के लिए जिन्होंने वैलिडेशन के लिए आवेदन नहीं किया है और कार्ड की वैलिडिटी समाप्त हो गई है। ऑनलाइन भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। इस स्थिति में सभी डिपेंडेंट्स को 90 दिनों के लिए वैलिडिटी एक्सटेंड कराने के लिए पॉलीक्लिनिक OIC से निम्नलिखित डॉक्यूमेंट के साथ संपर्क करना होगा और 24 घंटे बाद कार्ड सक्रिय यानी एक्टिवेट कर दिया जाएगा। तो डॉक्यूमेंट क्या ले जाना है? पिछले दो फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस और तेईस चौबीस के फॉर्म ट्वेंटी सिक्स एस की कॉपी ले जानी है, आधार कार्ड ले जाना, पैन कार्ड ले जाना है और ECHS card की कॉपी लेके जाना है। उसके बाद नब्बे दिनों के अंदर बेनिफिशरी को ECHS की website E C H S dot source Infosys dot com पर पिछले दो फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस और तेईस चौबीस के फॉर्म ट्वेंटी सिक्स एस अपलोड करने होंगे, अन्यथा कार्ड फिर से ब्लॉक हो जाएगा। सिस्टम कार्ड के जीवन काल में केवल एक बार नब्बे दिनों के लिए वैलिडिटी एक्सटेंड की अनुमति देगा। यानी जो ECHS का सॉफ्टवेयर है उसके ज़रिए आप एक ही बार नब्बे दिनों के लिए अपने ECHS card की वैलिडिटी बढ़ा सकते हैं। आप सोचेंगे कि हर साल में आराम से अपने जो ट्वेंटी सिक्स एस जमा करूँगा, तो ऐसा नहीं है, एक बार होगा, अगले बार ये ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, आपका कार्ड परमानेंट तौर पे ब्लॉक हो सकता है। इसलिए हमेशा ECHS की वेबसाइट में लॉगिन करते रहें, क्योंकि जब भी आपके ECHS card की वैलिडिटी और एनुअल वैलिडेशन ड्यू होता है तो वहाँ पे मैसेज दिखाई देता है कि आपको अब ट्वेंटी सिक्स एस अपलोड करना है या फिर इनकम सर्टिफिकेट अपलोड करना है या फिर I T R five upload करना है ताकि वैलिडिटी बढ़ सके। तो इस प्रकार आज मैंने आपको चार महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी। आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और आगे भी इस प्रकार की जानकारियाँ पाते रहने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Jai Hind।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.